हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू अवर यूटूब चैनल दोस्तों वैसे तो आपको मेरी आवाज से पता लग ही गया होगा क्योंकि बहुत जादा तबित खराब है मुझे कॉल्ड हुआ पड़ा पिछले तीन चाह दिनों से विडियो भी नहीं बना पा रहा लेकिन दोस्तों मज स्टीचिंग दोनों चीजे सीखने को मिलेंगी फुल इलास्टिक वाली पैंट कैसे बनाई जाती है और दोस्तों अगर आप सिलाई का शोक रखते हो घर बैटके सिलाई सीखना चाहते हो तो आप मारा ओनलाइन स्टीचिंग कोर्स भी जोईन कर सकते हो इस्क्रीन के उपर दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे इन नंबर पर कॉल करके पूरे कोर्स की डेटेल साप ले सकते हो तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीखते हैं कुछ नया तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास ये जो एक कपड़ा है ये देखिए ये किनारी होती हैं दोस्तों ये ये किनारी के वैसे खिचाव बढ़ता है तो सबसे पहले इस किनारी को काट कर अलग कर दो ताकि खिचाव का कोई कारण ही ना रहे तो सबसे पहले इस किनारी को मैंसे काट कर देता हूँ किनारी को मैंने अलग कर दिया है अब आपको क्या कना है अब आपको सिर्फ उपर के दो पले ऊठाने ही यह। इस परकार श्रकार थिक है हम पहले आगे के दो पल्ले की कटिंग करेंगे उसके बाद पीछे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे तो सबसे पहले मैं आपको समझाता है उसका मेजरमेंट क्या है तो तयार जो लंबाई है वह है 36 इंच कमर इसके 32 है इसकी जो 20 जिसे हम जांग बोलते हैं जांग का जो साइज इस परकार से देखिए, यह देखिए। अब यह जो निशान लगाना हैं आपको मद्विए 2.5श लखना है, नीच चे से फॉल्ड करने के लिए, अब इस निशान से आपको लगानी है, लंबाई लंबाई इसकी 36 है, तो ये देखिए, 36 में से आपको 1 इंच कम करना है, इसके बाद दोस्तों लंबाई का निशान में ने लगा लिया है आप देख सकते हो ठीक है 35 अब बात करते हैं इसकी कमर की कमर इसकी 32 है तो 32 का करना है आपको एक चुथाई 32 का आदा होता है 16 और 16 का आदा कितना होता है आठ ये दिखिए आठ चोक 32 और इधर से आपको तीर करके 3 इंच एक ठा डिक हो क्योंकि कि दोस्तों इसमें हमने वेलगानी है तो लाश्टिक को लगाने के-लिए हमारे मार्जन चाहिए इसलिए तीर इंच आपको कपड़ा एक ठा रखना आप इसके बाद क्या करना होता है इस जग एसे आपको करना अउनिज यह देखिए रि निकालने का बिल्कुल सिंपल तरीका क्या होता है जो भी किसी का हिप साइज होता है हिप साइज का आपको एक चोथाई करना है और उसमें आपको दो इंच प्लस कर देना है जैसे कि हिप साइज 34 है तो 34 का अदा 17 और 17 का साधे आठ तो इस जगे से यह दिखे जो में डाउन यहां से आपको एक इंच उपर निकालना है और यह साढ़े आठ पर निशान लगाना है ठीक है और दो इंच इसमें प्लस कर देना यह दो इंच में इसमें प्लस कर दिया है तो इस तरीके से आप क्रोच एरिया निकाल सकते हो किसी भी साइज की पैंट का क्रोच एरिया भी निकल गया अब आते हैं इसकी थाइज यानी जांग पर जांग का ना पर दोस्तों बाइस तो बाइस का आदा कितना होता है ग्यारा तो ग्यारा इंच पर यहां पर आपको निशान लगाना है यह देखिए बिल्कुर फिक्स ही नाप रखना है क्योंकि आगे का जो पल्ला है बिल्कुर फिक्स कटेगा पीछे का पल्ले में हम इसको बाद में बढ़ाकर कटिंग करेंगे तो यह देखी यहांसे 11 दोनी 22 अब आते हैं नीचे महरी पर महरी का भी सिंपल फार्मूला है यहांसे घ्यारा इंच है तो यहांसे भी आपको ग्यारा इंच पर एक निशान ल रगारने अब आपको उठानी ही शेप पत्ती इतिगे से प्टी के वे विए दोस्तों पैंट की किसलर करना पुसीबल नहीं है शेप पर्टी होनी बहुत जरूरा यह अगर आपके पड़ी नहीं है तो पैंट की जो पर शेपन नहीं बन पाती पहुंद से के इस तरह से तो यहां से आपको अंदर की तरह एक निशान लगाना है दो इंच पर ठीक है और उपर वाले निशान से आपको मिला लेना है जो हमने यह तीर इंच बढ़ा कर लिया था यह देखी इस प्रकार से और यहां पर आपको जितनी ज्यादा गोलाई दोगे उतना बढ़िया रहेगा यह देखी इस प्रकार से फुल गोलाई दे देनी है तो इस प्रकार से आप देख सकते हो फ्रंट वाले पार्ट की मैंने मार्किंग कर ली है अब इसकी मैं करूंगा कटिंग तो दोस्तों यह देखी इस प्रकार से जो फ्रंट वाला पार्ट ना इसकी मैंने कटिंग कर लिए यहां से थोड़ा सा कपड़ा चोटा बड़ा इसको बराबर कर लेते हैं तो फ्रंट वाले पार्ट की दो कटिंग हो चुकी अब इसको इस प्रकार से लेट लेते हैं अब अब आपको क्या करना है अब इस कपड़े को आपने इस प्रकार से नीचे की तरफ सरकार्माइं है इस जगे से आपको बढ़ाना है कितना बढ़ाना कि दिखे बहुत इजी डूंच इंच इथ से और शेव पत्टी ले और इनको आपस में इस परकार से मिलाड़that है तो दोस्तों जब हमने आगे वाले पार्ट किया ऐसे कटिंग करी थी तो ये जो निशान था ने यह वाला बिल्कु सीधा था यहां से मैंने एक इंच डाउन किया था लेकिन जब आप पीछे वाले पाट की कटिंग करो तो यहां से जो एक इंच हमने डाउन किया था अब एक इंच आपको उपर बढ़ा देना इस परकार से देखें और आपको स्केल से इस सब्सक्राश निशान लगाना है यह इयाद आखना है इधर से तो ब्रावर ही होना चाहिए कि देखें कि हैं यहां से एक इंच झुदान किया तो पीछे वालेशक्त इसे में आपको एक इंच उपर बढ़ा देना है और इधर से भी आपको दो इंच बढ़ाना है यह देखी इस प्रकार से और इसको आपने इसमें जाके मिला लेना यह देखे और यहां पर आपको इस प्रकार से कर देनी है गोलाई अब दोस्तों इसमें जो आपको confusion हो रहा होगा मैं आपको बताता हूं क्या confusion हो रहा होगा आपको आपको confusion यह हो रहा होगा कि कमर है इसकी 32 तो यह हो गया 8 चोक 32 ठीक है और 3 निच में आगे बढ़ाया है लेकिन पीछे वाले इससे में हमने ज्यादा बढ़ाया यह देखी तो यह आठ चोक 32 तो हो गया यह ठीक है और पीछे वाले इससा कितना बढ़ाया लगभग यह साड़े पांच है तो कुल मिला के दोस्तों जो फुल इलास्टिक वाली पैंट होती है उसकी कटिंग का जो बै नहीं पार्किंग मैंने कर ली है अब हिसकी हम करेंगे कट Ha इसके लिए आपको क्या करना इधर से एक निशान लगाना है दो इंच पर और इधर से एक निशान लगाना है आपको साड़े च्छा इंच पर यह देखिए और स्केल के मदद से आपको इस परकार से रखते हुए यह देखिए इस परकार से क्रोस में एक निशान लगाना है आपकी जो pocket है इस तरह से लग सके यह जो मैंने निशान इधर लगाया यह देखिए ठीक है इसी प्रकार से आपको यह जो निशान है इधर भी लगा लेना है यह देखिए तो दोनों ही तरफ आपके जो है निशान लग जाएंगे इधर भी लग चुका और इधर भी लग चुका है तो दोस्तों अब इसकी जो है हम शुरू करते हैं सिलाई तो दोस्तों सबसे पहले हम इसकी लगाएंगे पॉकेट यह देखिए पॉकेट उल्रडी में इसकी करनी होती है तो दोनों pocket में न कट कर रखी है आपको क्या करना यह देखी सबसे पहले आपको एक पल्ला उठाना है यह देखिए और इस पल्ले के नीचे आपको इस pocket को रखना इस तरह से गोलवाल ऐसा नीचा आएगा और इस प्रकार से इसको रखना है सीधी पहले कर और छे लगानीहेंछ थीक है स्लेडी लगाने के बाद आगे का काम बताता हूं तो दोस्तो यह दिखेज इस परकार से स्ल्णाय में नगा लिए और यह Care लगारा हूं दोस्तों इसको बोलता है क्रोस पाटिट अब आपको क्या करना यह देखिए जो स्लाई लगाने के बाद अब यह जो पॉकिट है नहीं यह वाली अब इस पॉकिट के आपको इस पर एक स्लाई लगानी है यह देखे किनारे पर इस स्लाई को लगाने के बाद अब यह जो सारा मारजर अंदर की तरफ करते हुए इसके उपर आपको एक स्लाई लगानी है अब दोस्तो आगे का जो काम है वो यह होता है देखिए अब आपकी वैसे पॉक्रिट जो है इस प्रकार से आपको नजर आएगी आप देखेंगे तो इसमें हाट डालो लेकिन नीचे से भी ओपन है तो उसको लिए आपको क्या करना है उसके लिए दोस्तो आपको इसमें चाहे तो सीधी स्लाई लगा सकते हो बाद में इंट्रोक कर सकते हो लेकिन सीधी स्लाई नहीं भी लगानी गुम स्लाई लगानी तो इस प्रकार से अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए आपने इसमें ऐसे सिलाई लगानी है सिलाई लगाने के बाद इसको सीधा कर लेते हैं और यह देखिए सिलाई आपकी बिल्कुल गुम तरीके से इस प्रकार से लग चुकी है कैची की मदद से आपको इसे इस परकार से सीधा कर लेना है और इसके उपर भी आप चाहें तो सिलाई लगा सकते हो तो दोस्तों अब इसमें जो आगे का काम है वो ये देखिए अब ये एक pocket हमारी लगबग तयार है इसमें नेचे से बंद हो चुकी है आप देख सकते हो इसको साइड से बंद करना है यह देखिए यह साइड से खुला हो इस पेस है बिल्कुल सीधी लगानी है और इसी परकार से यहां से भी आपको एक लगानी है यह जो एक्टा कप्रा है यह pocket वाला इसको आपने कट कर लेना है तो पहले यहां से लगा लेते हैं यह देखें और इधर से भी लगा के इसको बंद कर लेते हैं तो दोस्तों यह देखें के एक तरफ कि जो हमारी रहा फॉर पोकेट लग किया अब सेम इसी परकार से दूसरी पाउप को लगा लेने यह तो जब आप दोनों तरफ फॉपोकेट लगा लेते हो यह देखिए इधर भी पॉकेट लगा लियान है अब आपको उठाने इसके पीछे वाले फल्दे, यह देखिए, दौनों को पीचे वाले पार्ट से, अब इनको आपस में आपने जोड़ना है, एक पार्ट को आपने इह जोड़ लेना ही, यह देखिए, इस परकार से सिधा रखना है, और यहाँ से बिलकुल बराबर रखते हुए, सीधी इस स्लाई को आपने लगा लेना है इस स्लाई को लगाने के बाद आगे इसमें क्या करेंगे वो हम बताते हैं तो दोस्तों साइड की स्लाई आप देख सकते हो मैंने लगा लिए एक इधर और एक इधर अब आपको दोनों पीछे वाले जो पार्ट है ने ये वाले इन दोनों को आपस में अटेच करना इस परकार से यह देखि इसको रख दें ठीक है और यहां से पिल्कुल राउंड में एक लगा दें ठीक है इस को आपने डाइगाना है क्यूंकि आशन वाली जगह पर खिचा वाता है तो इस लैए को डॉबल ही आपने लगाना है तो दोस्तो तो पहले इसमें हम उपर लगाएंगे एक पट्टी जिसके अंदर हमें लास्टिक को लगाना है तो पट्टी लगाने के लिए आपको यह दिखी आपको एक चार इंच चोड़ी पट्टी चाहिए यह देखिए यह पट्टी है मेरे पास इसके चुड़ाई है चार इंच इसको आपने यहां से स्टार्ट करना यह देखें इसके नीचे रखना है आपको और यहां से आधा हिंच का मार्जन देते हुए इसके साथ साथ आपने अटैच कर लेना है इस परकार से और जो भी एक्स्रा पटी इसके बाद में हम कटिंग क कर लेंगे तो दोस्तों यह देखिए इस परकार से चार इंच चोड़ी पटी थी जो उसको मैंने इस परकार से लगा लिया है अब इस पटी को दोस्तों आपने इस परकार से फोल्ड करते हुए यहां पर ऐसे सिलाई लगा लेनी है जैसे हम सरवाकर नेफा फोल्ड करते है तो इसको फोल्ड करना है लेकिन फोल्ड करने से पहले आपको क्या करना है यह देखिए इसको बिल्कुल सीधा रखना इस तरह से यह देखिए यह पोकेट वाले सीधा है इसमें हमने लगानी है गुम सिलाई तो गुम सिलाई लगाने के लिए देखिए क्या करना आपको बिल तो बी एक्स्ट्रा मारजन कम ही रखा जाता है तब गुम लग पाती है वरना मारजन बार की तरफ नजर आता है यह देखिए अब यह जो मैंने लगाई है आप देख सकते हो बिल्कुल सीधी से लाई है आप भी सोच्छों के भी यह क्या कर दिया यह देखिए यह पाकिट को गुम कैसे करना है यह देखिए यहां से इसको अंदर की तो दबा देना यह देखिए कहना के बतला में रही है कि इसको इस प्रकार से जब आप लगाओगे तो आपकी लगेगी एकदम गुम इसको यह से पकड़ा और आधा इसके मारजन लेतों सीधी स्लाई आपको लगा ले में जाएंगी यहां पर यह तो अब इसमें लगाते हैं लास्टिक तो दोस्तो इसे लगाने के बाद आब देखिए इसको आपने इस प्रकार से फोल्ड कर लेना है इस तरह से ठीक है और कहीं से भी स्लाई की स्टार्टिंग आप कर सकते का क्योंकि आपको बिल्कुर सलौर केला कि I can replace income अफिर फोड करना बस आप को 2 इंच का या फिर 2 इंच शोड़ना क्ली मिलास्टिक प्रों सके पहले स्टाया मिलाश्ट बदेग Самल लाश्टिक से लगए वह मैं आपको बता अब लाश्टिक इसके अंतर कैसे लगानी है क्योंकि दोस्तों कमर है इसकी 32 तो यह देखिए जब आप कोई ऐसी पैंटर बनाते हो जिसमें पूरे में लाश्टिक लगानी हो तो यह देखिए जैसे 32 कमर है 32 आ रहा है इस जगे पर हना तो यहां पर पहले चौक से निशाना फरक नहीं पड़ता और इसको यहां से कर लेते हैं कट कट करने के बाद दोस्तों अब आपको उठानी है एक सेफटी पिन यह देखिए यह सेफटी पिन है इसको आपने इस परकार से लगाया और इस छोर से यह देखिए आपको डालना है ठीक है सेफटी पिन के मलद से और तो इस छोड़ से ये निकल कर बार आ जाएगी तो दोस्तो लास्टिक को इस पकार से आर पार निकालने के बाद इसको आपस में आपने इस पकार से सलाई लगा लेना है और उसके बाद ये लास्टिक के आपके अंदर चली जाएगी और ये जो खाली स्पेस है इसको भी आप में मैं बनाती है तो दोस्तो लास्टिक तो हमारी लग चुकी है यह देखिए बिले में हम najwię्स तरå घाल मैं मुखें पहले आप चाहे तो इसको निचे से फोल कर सकती हो इस परकार से जो ड्हाईन चमल ऐसा को पकड़'t के यहां सीधी स्लहाई लगा लेनीं उसके बाद आपको क्या करना है उसके बाद सीधी स्लहाई लगाता करना इस बिस तार्ट करना सुआ पैंट को मैंने प्रेस कर लिया है ये साइड पॉकेट होगी ये फुल लास्टिक है और ये इसकी जो है आप क्रीज देख सकते हो बहुत ही शांदा पैंट का लुक है तो दोस्तों ये थी मेरे आज की वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को सब्सक्राइब करें हमें सपोर्ट करें थैंक यू वेरी मच